नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में प्लस टू स्कूलों में 690 प्रयोगशाला सहायकों की होगी नियुक्ति। राज्य के प्लस टू स्कूलों में 690 प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इन पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेज दी है। अब आयोग द्वारा नियुक्ति के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन जारी किया जाएगा। बता दें, प्रयोगशाला सहायक नियुक्ति के लिए भौतिकी, रसायन शास्त्र या जीव विज्ञान विषय में से दो विषयों में न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों से स्नातक उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 45 प्रतिशत अंक अनिवार्य होगा। इस पद पर नियुक्ति के लिए सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों को Jharkhand से मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। Jharkhand का मौसम हर दिन बदल रहा है। हल्की बारिश के बाद जहां मौसम में ठंडापन आ जाता है तो वहीं दिन गर्म होने लगता है। बता दें, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक मौसम का यह बदलता अंदाज बारिश को आमंत्रित कर रहा है। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि आज बारिश होगी। राज्य के पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में बारिश होने की संभावना है। हालांकि लोगों को अगले पाँच दिनों तक उमस वाली गर्मी का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद ही मानसून प्रवेश के साथ गर्मी से निजात मिलेगी। Jharkhand के अठारह सौ चौवन स्कूलों में होगी कंप्यूटर की पढ़ाई। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चे अब कंप्यूटर की पढ़ाई करेंगे। इसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई है। कंप्यूटर की पढ़ाई कराने की जिम्मेदारी निजी कंपनियों को दी गई है। ऐसी संभावना है कि चयनित स्कूलों में अगले महीने से पढ़ाई शुरू हो जाएगी। कंप्यूटर की पढ़ाई राज्य अठारह सौ चौवन स्कूलों में कराई जाएगी। एक जुलाई से शुरू होने जा रहे शैक्षणिक सत्र से कंप्यूटर की पढ़ाई शुरू की जाएगी। इस संबंध में Jharkhand शिक्षा परियोजना द्वारा सभी जिलों को दिशा निर्देश भेज दिया गया है। जलवायु परिवर्तन से Jharkhand में खाद्य संकट। जलवायु परिवर्तन का Jharkhand पर भी असर पड़ रहा है। अगर अब भी सजग नहीं हुए और प्राकृतिक संसाधनों की बर्बादी नहीं रुकी तो वो दिन दूर नहीं जब राज्य को खाद्य संकट से जूझना पड़ेगा। इसलिए अभी से लोगों को जागरूक रहना होगा। खासकर बच्चों को प्राकृतिक संसाधनों के समुचित उपयोग को लेकर मानसिक रूप से तैयार करना होगा, तभी इसके दुष्प्रभाव को रोकने में हम सफल हो सकेंगे। बता दें, Jharkhand में जलवायु परिवर्तन का खाद्य पदार्थों के उत्पादन पर धीरे धीरे असर होना शुरू हो गया है। अगर अब भी हम सभी सजग नहीं हुए तो भविष्य में खाद्य संकट से जूझना पड़ सकता है।
मांडर विधानसभा उपचुनाव में गंगोत्री कुजूर पर बीजेपी का भरोसा। भारतीय जनता पार्टी ने मांडर की पूर्व विधायक गंगोत्री कुजूर पर एक बार फिर दाव लगाया है। मांडर विधानसभा उपचुनाव के लिए उन्हें चुनाव मैदान में उतारा है। Jharkhand भाजपा की प्रदेश उपाध्यक्ष गंगोत्री कुजूर मांडर इससे पहले साल 2014 में भी विधायक रह चुकी है। उन्होंने तब बंधु तिर्की को हराकर विधानसभा का रुख किया था। बताते चले कि गंगोत्री कुजूर पूर्व विधायक रहने के साथ सूचना आयुक्त भी रह चुकी है। गंगोत्री कुजूर ने महिलाओं की सुरक्षा व सशक्तिकरण उनकी प्राथमिकता के बारे में कही। पार्टी की उम्मीदों पर खरा उतरने का प्रयास करेगी। जैक ने नौवीं से ग्यारहवीं बोर्ड का परीक्षा प्रोग्राम किया जारी। जैक Jharkhand एकेडमी काउंसिल ने आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के दूसरे टर्म की बोर्ड परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। कक्षा नौवीं की दूसरे चरण की परीक्षा पंद्रह जून, ग्यारहवीं की सोलह व आठवीं की अट्ठाईस जून से शुरू होगी। आपको बता दें कि वर्ष 2022 की परीक्षा दो टर्म में ली जा रही है। प्रथम चरण की परीक्षा संपन्न हो चुकी है, वहीं दोनों चरण के प्राप्तांक के आधार पर फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। पहले चरण की परीक्षा ओएमआर सीट पर हुई थी, वहीं दूसरे चरण की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी। परीक्षा में अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय व दीर्घ उत्तरीय सभी प्रश्न पूछे जाएंगे। फर्स्ट टर्म की परीक्षा में केवल बहुविकल्पी प्रश्न पूछे गए थे। देवघर का हेलो पुलिस अभियान। देवघर पुलिस की ओर से आम जनता से बेहतर तालमेल व समन्वय स्थापित करने के लिए जिले के सभी थानों में हेलो पुलिस अभियान की शुरुआत की गई है। देवघर के एसपी सुभाष चंद्र जाट ने नगर थाना परिसर में इसका विधिवत उद्घाटन किया है। इस अभियान के तहत पुलिस के द्वारा सभी थानों में हेलो पुलिस का बोर्ड लगाया गया है। अब पुलिस आपकी शिकायत पर एक्शन लेगी, लोगों को थाने की दौड़ नहीं लगानी होगी। बता दें, जब भी कोई व्यक्ति अपनी समस्या को लेकर थाना में पहुंचेगा तो थाना के स्वागत कक्ष में उपस्थित पुलिसकर्मी आवेदन के, के आवेदन प्राप्त होते ही उनको एक कंप्यूटरीकृत पर्ची देंगे, जिनमें उनके आवेदन का ब्यौरा, जांच पदाधिकारी की जानकारी आदि एसपी ऑफिस में आवेदक की समस्या व उसका फोन नंबर दिखने लगेगा। प्रदूषण नियंत्रण के लिए निगम को इकहत्तर करोड़ की योजना स्वीकृत। शहर के प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए नगर निगम को एक सौ अट्ठासी करोड़ मिला है, जिसमें इकहत्तर करोड़ की योजनाओं की स्वीकृति मिली है। एक साल बीत गए और मात्र सोलह करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। शेष योजनाएं या तो टेंडर प्रोसेस में है या अब तक डीपीआर नहीं बना है। बता दें, साढ़े नौ करोड़ का स्प्रिंकलर, मैकेनिकल स्वीपर मशीन व नाला सफाई के लिए डेसलेगिंग मशीन जेम पोर्टल से खरीदी गई। वहीं नौ करोड़ के प्लांटेशन व ग्रीन पैच काम होना है।
हेमंत सोरेन के खिलाफ एक्शन में हाई कोर्ट। राज्य सरकार की खान सचिव आईएएस पूजा सिंघल के भ्रष्टाचार उजागर होने के बाद Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लगातार नई नई मुश्किलों में घिरते जा रहे हैं। मनरेगा घोटाले की जांच करने पहुंची ईडी मनी लॉन्ड्रिंग के नए नए सबूत सूंघ रही है। बता दें, तमाम जांच पूछताछ में भ्रष्टाचार के तार हेमंत सोरेन या उनके करीबियों से जुड़े होने की बात सामने आई है। इस बारे में प्रवर्तन निदेशालय ने हाई कोर्ट को पहले ही हड़कंप मचाने वाले दस्तावेज सौंप रखे हैं। देश भर में घर घर नर्सरी अभियान रविवार से शुरू। स्थानीय स्तर पर उगने वाले कई पौधे समाप्त होते जा रहे हैं। नर्सरी में भी वैसे पौधे लगाने को नहीं मिल रहे, जबकि उन पौधों का काफ़ी महत्व है। यह समस्या पूरे देश की है। इसको लेकर पर्यावरण संरक्षण गतिविधि ने चिंता जाहिर करते हुए स्थानीय पौधों के संरक्षण के लिए महाअभियान चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, विश्व पर्यावरण दिवस के दिन पूरे देश में एक साथ घर घर नर्सरी अभियान की शुरुआत होगी। इसके तहत सभी लोगों से स्थानीय पौधों का बीज संग्रह कर घर में नर्सरी तैयार करने का आग्रह किया गया है, चाहे वह चार से पाँच बीज से तैयार क्यों न हो। फिर उस तैयार पौधों को अपने आसपास या जहां जगह उपलब्ध हो सभी लोग लगाने का काम करेंगे। धन्यवाद।